नमस्कार, आप सभी दर्शकों का CEN NEWS चैनल में स्वागत है। इस वक्त हम मौजूद हैं Mumbai के चेंबूर में और हमारे साथ चेंबूर के एमएलए प्रकाश जी फातर्पेकर हैं। चेंबूर का एक मसला इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में है, उसी मसले पर हम बात करेंगे। लाड मास्टर चौक, डायमंड गार्डन के पास ही ये लाड मास्टर चौक है, जहां पे कॉमन मैन की एक पुतला बैठाया गया है, जिसके लिए कुछ नगर सेवक, स्थानिक नगर सेवक, कुछ लोग उसका विरोध कर रहे हैं। लेकिन आम जनता को तो विकास चाहिए। आम जनता भी यही चाहती है कि चेंबूर का किस तरह विकास हो, चेंबूर का किस तरह सौंदर्यीकरण होना चाहिए। तो आइए प्रकाश जी फातर्पेकर जी से जानते हैं। अ, सर, मैं जानना चाहूँगा जिस तरह जा- डायमंड गार्डन के पास लाड मास्टर चौक है और वहाँ पे कॉमन मैन की वहाँ पे एक पुतला आपने बैठाया है और काफ़ी लोगों का उस पर विरोध है, क्या करना चाहेंगे इस मुद्दे पे आप?
अ, तो कॉमन मॅनचा जो पुतळा मी बसवला आहे हा गेली दोन तीन महिने त्याचं काम चालू आहे चालू आहे. आणि कसं आहे हा पुतळा तो ब बसवला जो आहे तो चौक आहे पहिल्यांदा मोठा होता रस्ता रुंदीकरणामध्ये तो लहान झाला. त्यामुळे एक तर तिथे दुसरं साजेसं असं काही आपल्याला ब बनवता येत नाही आहे आणि त्याच्यामध्ये जो कॉमन मॅन मी केलेला आहे आणि त्या तिथे आणि मेन म्हणजे जे स्वातंत्र्य सेनानी लाड मास्तर जे चौकाचं नाव दिलेलं आहे हे जे बोंबलत आहेत ना त्यांच्यापैकी किती जणांना लाड बास मास्तरांबरोबर माहीत त्यांची माहिती आहे हे त्यांना मला माहीत नाही. कारण मी लहान असल्यापासनं लाड मास्तर आमच्या घरी यायचे. त्यांची सगळी फॅमिली आम आम्हाला ओळखते. आणि जेव्हा तो चौक अगोदर बी एम सीने तो तोडला होता आज एवढे महिने झाले तेव्हा हे सगळे कुठे झोपले होते का? मला हा एक त्यांना सगळ्यांना तुमच्यामार्फत मला हा त्यांना प्रश्न करायचा आहे की जेव्हा तो रोड वायडिंग वेळी तुटला तेव्हा तो तिथे ब त्यांच्या नावाचे बोर्ड नाहीसे झाले होते तेव्हा तुम्ही कुठे गेला होतात? आणि हे करताना आपण मला हे चौक जे बी एम सीने आणि ते करताना मी रितसर बी एम सीची मुलसी महानगरपालिकेची परवानगी घेतली आहे हे करण्यासाठी. आज आपल्याला हा चेंबूर हा डेव्हलप करतो आहे तिथे काहीतरी सौंदर्य आपण क्रिएट करतो आहे आणि त्याच्यामध्ये आज एक कॉमन मॅन हा आर के लक्ष्मणचा कॉमन मॅन तिथे मला पाठी पण लावायची आहे. हे काम माझं अजून अर्धवट आहे हे पूर्ण झालेलं नाही आहे हे लोकांना म्हणजे कसं आहे भडकवण्याचा प्रकार आहे. आणि लोक तसं विचारून पण मला गेले तिकडे अगोदर काम करताना भाऊ असं असं आहे हो म्हटलं. आपल्याला खाली तिथे व्यवस्थित पाठी लावायची आहे तिथे की बाबा आर के लक्ष्मणांचा हा कॉमन मॅन. आज हा शिल्प एवढं चांगलं होतं आहे त्याच्यानंतर दुसरा एक चौक आहे. तिथे मी कारण कारण इथे जागा लहान आहे. तिथे मी एक त्यांना लाड मास्तरांना साजेसं असे आपण हे बघा हे तुम्ही बघताय?
हा शिल्प हा तेव्हाच्या काळचा आहे, बरोबर आहे. आणि हे अजून चालू आहे माझं काम, तरी असताना हे सगळं बोंबाबोंब बोंबाबोंब चालले आहे, हे बरोबर नाही. बोला.
मैं जानना चाहूँगा कि डायमंड गार्डन के पास ऐसे कुल तीन पॉइंट है जहां पे आपको सौंदर्यीकरण करने के लिए आपको परमिशन मिला है, तो तीनों पॉइंट पे किस तरह का सौंदर्यीकरण होगा और क्या-क्या होगा?
नहीं, ये दो तो मैं ऑलरेडी फिक्स किया है, वहाँ पे अजून तीसरा इसका मेरा आइडिया चालू है, क्योंकि वो मेन रोड है अपना, वो दिखने के लिए अच्छा दिखना मांगता है, इसके लिए उसका वो प्रोजेक्ट मेरा चालू है, उसका प्लान मैं आपको बताऊंगा। मगर ये जो है दूसरा जो है ये उनका शिल्प, क्योंकि त्यांना साजेसं असं स्वतंत्र सेनानी लाड मास्तर चौकला नाव दिलं आहे, असं साजेसं असं हा हे शिल्प आपण ऑलरेडी तयार केलेलं आहे आणि हे लागणार आहे आता फायबरमध्ये ते होतं आहे. आणि हे व्हायच्या अगोदरच जे बोंबाबोंब चालले ना, हे खरं म्हणजे चुकीचं आहे असं मला वाटतं.
मैं जानना चाहूँगा कि जिस तरह आप जि, जिस जगह पे आपने कॉमन मैन की पुतला बैठाया है वहाँ पे लाड मास्टर के भी बैठाया जा सकता था, वहाँ पे क्यों नहीं बैठाया गया?
नहीं, लाड मास्टर का पुतला नहीं ब-, बिठा सकता है कि रोड, अ, रोड नज़दीक है, वो रोड को परमिशन, रोड के नज़दीक परमिशन नहीं दे। ये देखो, ये बीएमसी का जीआर भी है एक, वो जीआर में ऐसा लिखा है कि अगर पुतला वगैरह लगाना है खुद की जगह मांगता है और साइड में वो सब मंडल बिंडल वो सो-, ये आ जाएगा और उसमें परमिशन के लिए बहुत सारे ब-, क-, कानून से बहुत सारा परमिशन लेना पड़ता है और तभी वो पास हो, अ, उनको ये मिलता है। वो रोड के ऊपर ऐसा आजकल पुतला वगैरह लगाने को परमिशन नहीं है।
जी, कहीं ना कहीं जिस तरह चेंबूर में प्रकाश फातर्पेकर जी विकास करते हुए नजर आते हैं, हर मुद्दों पे ये लड़ाई लड़ने की कोशिश करते हैं, जनता की जो समस्या है उसका समाधान करने के लिए, अ, कोशिश करते रहते हैं। यही कुछ चेंबूर के ऐसे लीडर हैं जिन्होंने इस लाड मास्टर चौक को एक मुद्दा बना दिया है और अलग-अलग पेपर्स में और टीवी चैनल में इसकी खबर भी आई थी। इसी मसले पर हम प्रकाश फातर्पेकर जी से जानने आए थे। मैं जानना चाहूँगा कि यहाँ की जो नगर सेविका हैं या भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं वो इस मुद्दे को ज़्यादा उछाल रहे हैं, क्या कहेंगे इस मुद्दे पर?
एक आपको मैं आपके माध्यम से बोलता हूँ, ये बीजेपी में अभी अभी आ गई है, उनको बी-, बीजेपी का ना आज उन, अ, उसमें उतरा नहीं है। आज बीजेपी वाले ऐसे कुछ ब-, ये नहीं करेंगे कि बाबा ऐसा ये किया हो, कम से कम आके वो मेरे को पूछ सकते, बाबा भाऊ तुम क्या कर रहे हैं, तो उनको भी स्पष्टीकरण देता था ये ऐसा है ऐसा है। और ये ब-, ये आज उनका खून में बीजेपी उतरी नहीं है। और ये जो है ये अच्छा काम कर रहा है, किधर बुरा काम कर रहा हूँ मैं। उधर बाद में साइड में मेरा सेल्फी पॉइंट भी आ रहा है। आज तक, आज तक वही तो मैं बोल रहा हूँ ना, आज इतना साल सब लोग सो के उस बै-, बैठे गया, वो अभी हो गया, अभी मेरा ख्याल से, अ, छः सात महीने तो हो गया उनका, क्यों नहीं आगे चल के आ गए काम करने के लिए? खाली बोम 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 करके मतलब नहीं है ना।
मैं आपको बता दूं कि जिस समय लाड मास्टर चौक की हालत नाजुक हो चुकी थी, वहां के पत्थर गिर रहे थे, उस समय चौक का हालत जर्जर हो चुका था। प्रकाश फातर्पेकर जी ने उस सर्कल का, उस पॉइंट का सौंदर्यीकरण करने का बीड़ा उठाया और बीड़ा उठाते ही लोगों का विरोध शुरू हो चुका है। मैं जानना चाहूँगा कि अब आगे आपके क्या कदम होंगे और आगे आपने क्या फैसला लिया है?
देखो, वो चौक, दोनों चौक के वो हाईलाइट स्वतंत्र सेनानी लाड मास्टर चौक वो पूरा हाईलाइट हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि वो आप ये करूँगा। तो अभी बीएमसी ने जो लगा है वो छोटा है, वो बराबर नहीं दिख रहा है, वो थोड़ा सा हाईलाइट करके ऊपर लेके वो लाड मार्कर चौक, लाड मास्टर चौक वो बराबर से दिखेगा और बाद में ये जो है वो चालू रहेगा।
ऐसा भी कहा जाता है कि लाड मास्टर जी आपके काफ़ी, आप उनके करीबी थे, आप उनके घर पे आना जाना था, आपको उनका काफ़ी अच्छा रिलेशन था, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं नहीं, वो बचपन से हमारे घर पे आते थे, उनकी फैमिली भी आती थी, मैं भी उनके पास जाता था। इसके लिए मैं बोला ना, जो मैं उनका, उनको जानता हूँ वो भले, और हम लोग का जो फैमिली है वो स्वतंत्र सैनिक के लिए भी स्वतंत्र सैनिक ही थे, मगर खाली वो सर्टिफिकेट नहीं लिया उतना ही। गोवा का संग्राम में भी आ, हमारा फैमिली ने काम किया है। मेरी जो काकी थी, जो हम मैं उनको और अंकल थे जो हमको छोटे से बड़ा किया, आज वही इसमें थे। तो ऐसा नहीं बाबा मैं हम लोग बोलते नहीं कि हम ये है ये है, ऐसा हम लोग कभी नहीं बोलते। मगर लाड मास्टर जी हम लोग के पास आते थे, तभी हम लोग छोटे थे, उनकी फैमिली भी आती थी। तो ऐसा नहीं कि बाबा एक हम लोग का एक फैमिली का रिलेशन है।
मैं जानना चाहूँगा कि इस समय जिस तरह मुद्दा बनाया गया है लाड मास्टर चौक को लेकर, तो क्या उनके परिवार से लोगों से इस समय कुछ बात विचार हो रही है, क्या कहना चाहिए?
देखो, एक आज मेरे को बोलो, आज लाड मास्टर के फैमिली से कोई कुछ बोला आके? नहीं बोला। मेरे को फ़ोन आया, बाबू वो पेपर में हमने पढ़ा ऐसा ऐसा। बोला हाँ वो आपने पढ़ा वो बराबर है, वो सब जीर्ण हो गया था, वो बना रहा हूँ मैं। और जो नाम उनका वही है कि बाबा वो नाम है ना, वो फ्लैश बराबर कर रहा है। बोला वो कर रहा हूँ मैं, अर्जुन काम मेरा अधूरा है, वो पूरा होने के बाद आप देखो कैसा है। और वो भी खुश है उसका, वो ऐसा कुछ नहीं कि वो फैमिली भी कुछ बोलती नहीं है, वो खुश है उनसे।
मैं आपको बता दूं कि प्रकाश फातर्पेकर जी से बात करने पे तो यही साफ-साफ नजर आ रहा है कि कुछ लोग इस मुद्दे को हाईलाइट कर रहे हैं और इस मुद्दे को बड़ा कर रहे हैं। प्रकाश फातर्पेकर जी बार-बार जनता की समस्याओं के लिए काम करते हैं, उनके समस्याओं पे का समाधान करते हैं, लेकिन जिस तरह कॉमन मैन की वहाँ पे एक पुतला बैठाया गया है, लाड मास्टर चौक उसका, उस पुतले, उस चौक का नाम था, लेकिन प्रकाश फातर्पेकर जी का साफ-साफ कहना है कि वहाँ पे और दो तीन ऐसे पॉइंट है जहाँ पे लाड मास्टर जी का पुतला बैठाया जाएगा और वहाँ का सौंदर्यीकरण होगा। कैमरामैन आनंद गौड़ के साथ Raj Pandey, CEN NEWS, Mumbai.